नमस्कार, मैं हूं प्रदीप, आप thinq 360 देख रहे हैं। आज बात करेंगे एक ऐसे धार्मिक स्थल की जिसमें उमड़ने वाली आस्था का वैसे तो कोई पारावार नहीं है, लेकिन मामला थाने तक पहुंचा है। मांडोली गांव का शांतिसूरी जैन मंदिर जो है, वहां एक बड़ा पाट गायब हुआ है, जो पूरा महत्व की सामग्री है, संत वृंद जिस पे विराजते थे। यहाँ का मैं आपको परिचय दे दूं कि जो जैन मुनि रहे हैं आचार्य शांतिसूरी, जिनकी बहुत मान्यता है जैन समाज के श्वेतांबर पंथ में, और मांडोली जो गांव है उसको लोग तीर्थ के रूप में पूजते हैं। 1943 यानी कि जब विश्व युद्ध, दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था, उस वक्त संत ने देह त्याग दी थी और उन्होंने इच्छा जताई कि भी मांडोली में ही उनका जो है वो अग्नि संस्कार किया जाए। एक पुस्तक के अनुसार उनका उसी दौरान अंतिम संस्कार किया गया, बोलियां लगी और उसके बाद लोगों ने मिलके एक मंदिर का निर्माण करवाया और उस मंदिर की प्रतिष्ठा जो है वो जैन धर्म की जो उनकी जो प्रक्रिया है उसके अनुसार के साथ साथ सनातन प्रक्रिया के अनुसार भी मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की गई। अब यह कहा जा रहा है, कई सारे मैसेजेस ग्रुप में वायरल हो रहे हैं अलग-अलग ग्रुप में, जिसमें भक्तों और ट्रस्ट के बीच कुछ अनबन जैसी बात आ रही है। मामला अभी तक हवा हवाई जैसा भी नहीं है, क्योंकि ऐसा बताया जा रहा है कि मामला रामसीन थाने में पहुंचा है और ये कहा जा रहा है कि महान संत शांतिसूरी महाराज से जुड़ा हुआ एक बहुमूल्य पाट चोरी हुआ है चंदन की लकड़ी का। इसके अलावा बहुत सारी सामग्री है जिनमें कुछ मॉडिफिकेशन किया जा रहा है, कुछ चोरी जैसी बात आ रही है। अगर ऐसा है तो यह मामला खासा गंभीर हो सकता है, क्योंकि इस इलाके में बड़ी मान्यता है। मांडोली वैसे तो एक छोटा सा गांव है, लेकिन उसको लोग मांडोली नगर कहते हैं और श्वेतांबर जैन धर्म को मानने वाले तमाम लोग उस गांव में, उस मंदिर परिसर में आस्था और बड़ी ही सद्भाव के साथ जाते हैं। हर धर्म के लोग वहां पर वहां की जो भोजनशाला है उसमें भोजन प्रसादी भी पाते हैं। साथ ही लोगों का एक बड़ा सा अच्छा लिबरल सा माहौल है। तो क्या यह कोशिश इस ट्रस्ट को बदनाम करने की साजिश है, या यहाँ जो काम कर रहे लोगों के खिलाफ किसी तरह की साजिश है, या वाकई में कुछ हुआ है? बड़ा सवाल है, क्योंकि इस मामले में पुलिस भी कुछ भी बोलने से बच रही है। मामला जांच में है। अगर पार्ट यहां से गायब हुआ है तो स्वतः गायब होने से रहा, इसके बावजूद चोरी की रिपोर्ट थाने में नहीं दी गई है, मिसिंग जैसी रिपोर्ट आई है। अधिकारी कुछ भी कहने से बच रहे हैं, लेकिन मामला अब jalore की फिजाओं से निकल के शांतिसूरी मंदिर ट्रस्ट के बाहर के जो सदस्य हैं, जिसमें मुंबई के लोग हैं, जिसमें अहमदाबाद गुजरात के लोग हैं और पूरे Rajasthan में जो आस्था रखते हैं इन ट्रस्ट में, उस ट्रस्ट या उस मंदिर में, माफ कीजिएगा, उन लोगों का यह कहना है कि अब मामले की जांच होनी चाहिए। कई सारे और भी आरोप लगाए जा रहे हैं जो फिलहाल जब तक कि किसी रिपोर्ट रिकॉर्ड पे नहीं आते तब तक उन्हें आरोप ही माना जाएगा। अब ऐसे में यह लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ हुई है और यह गड़बड़ जो है वो मांग करती है कि जांच होनी चाहिए प्रकरण की, क्योंकि यहाँ जो लोगों से जुड़ी हुई आस्था है वो बहुत ज़बरदस्त है और मंदिर प्रशासन की ओर से एक अस्पताल और विद्यालय का संचालन भी किया जाता है। ऐसे में अगर किसी तरह के आरोप सत्य पाए जाते हैं तो निश्चित तौर पे कई सारी चीजें बदल जाएंगी और अगर ये आरोप झूठे हैं तो ऐसे आरोप लगाने वाले लोगों के खिलाफ निश्चित तौर पे कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन फिलहाल हम आपसे इसलिए बात कर रहे हैं कि ये खबर फिलहाल बड़ी नहीं है, लेकिन अगर ये धरातल पे उतरती हैं तो बहुत बड़ी होगी। आपसे अपील है कि thinq 360 को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।